आपको उन सबको बेटा अच्छे से बनाना है और आपको उन सबको बेटा अच्छे से बनाना है सारे क्वेशन के आंसर को कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है एक चीज में आप सबको यह बदा दूं कि मुझसे कई सारे बच्चे पूछने की सारा मौर प्रैक्टिस कहां से करें क्या करें क्या नहीं करें तो आप सिर्फ इतना मुष्पे वरोशा राकिए कि अगर आप इमा अगर आप उतना प्रैक्टिस कर रहें दिन बिलीव मी आपको उससे जादे की जरूरत नहीं पड़ेगी उतना भरोशा रखो क्योंकि इतने डिटेल लेक्ट्र मेरे बनाने का परपस सिर्फ और सिर्फ यह है कि तुम्हारा बेनिफिट हो पाए तुम्हारा थोड़ा सा टा यह बेटा अपने पास question number 6 से 10 तक लिखा हुआ है यह बेटा अपने पास 4 और सवाल है तो अभी तक जो मैंने आपको 14 questions दी हैं यह 14 के 14 सवाल बेटा single correct वाले हैं मतलब इन सब सवालों में सिर्फ और सिर्फ एक option correct है अब मैं आप कुछ सवाल ऐसे दे रहा हूं जो more than one correct वा तो बच्चों जैसे आप देख सकते हैं यह जो दो सवाल हैं यह more than one correct है मतलब इसका यह है कि इन दोनों सवालों में एक से ज्यादा option सही हो सकते हैं अब इसके बाद सिर्फ मैं आपको बेटा दो assertion reason के सवाल दूँगा और उसके बाद फिर हम आज के lecture के questions स्टार्ट ठीक है बच्चों तो these are the final questions, the final 18 questions of homework यह जो बच्चों दो सवाल हैं वो assertion reason type के questions हैं जिसमें आपके पास चार options बेटा उपर लिखे हुए हैं and based on these options आपको question no.17 और question no.18 को answer करना है I expect बच्चों आप सबके सब जल्दी से जल्दी इनको solve करके comment से मुझे answers share करेंगे ठीके बच्चों तो I believe आपने सारे के सारे humba quality questions अच्छे से देख लिए होंगे और आप उनको जरूर solve भी करेंगे तो चलिए बच्वाज के अपने लेक्चर का जो पहला सवाल है वो एट्रीपली 2012 का सवाल था लिखा हुए if a b c d and p are distant real numbers such that एक condition दी हुए और एक बार में देखें एक बार में देखने हैं बड़ी खतरनाक्षी एक condition लगती है और इसमें लिखा हुए this is always less than or equal to 0 देन यह बड़ी चीजों में से कौन सा ओप्शन चाहिए हो यह हमको बताना है तो एक चीज हमेशा ध्यान रखो आप लोग एक चीज हमेशा ध्यान रखो जब भी बेटा आपको इस तरीके की inequality में इस तरीके की inequality में या equal to अगर सिर्फ 0 भी दिया होता हमेशा बच्चों आपको एक चीज का ध्यान रखने है वह चीज क्या है कि जब भी मुझे स्क्वेर्ज वाले टॉं दिख रहे हैं मेरा दिमाग एक बर के लिए जाना चाहिए कि या यहें कि पर्फेक्ट स्क्वेर बन सकता है या नहीं द्यान से लिखो अगर यहाँ पर मैं अगर इसको ब्रेक करके ऐसे लिखूं कि देखो यह वाला A² इस P² से मल्टिप्लाई होगा तो मेरे पास आया अगा A² P² ठीके इसके बाद यह वाला माइनस 2PAB और यह वाला प्लस B² तीनो चीजों के जो पहले पहले टर्म अगर वेटा मैं उसको ध्यान से देखूं तो क्या यह चीज मुझे दिखाई देती है कि यह यह वाला प्लस B² यह यहां से आया और उसके बाद प्लस B² यह यहां से आया इसके बाद यहां पर आयेगा माइनस 2PBC माइनस 2PBC और यहां पर प्लस C² यहां पर प्लस C² तो यहां पर क्या है यह बोल चकता हूं देसे नथे बाद बाद B P माइनस C का होल स्कूर देखो B² P² माइनस 2PBC और प्लस C² और लास्ट वाला प्लस C² प्लस C² प्लस C² उसके बाद यहां बीच में आगया अपने पास माइनस 2PCD और यहां पर अपने पास आगया प्लस D² इसको हम क्या लिख सकते हैं इस इस नथिग बट Cp माइनस D का होल स्कूर अब इसमें बेटा ऑब्जर्वेशन के अक यह है कि यह तीनों के तीनों क्या बनें यह तीनों के तीनों पर्फेक्ट स्कूर बन गा को आप बेटा मुझे सोच के बताओ कि कया तीन perfect squares का sum कभी भी 0 से छोटा हो सकता है कि तीन perfect squares का sum कभी भी बेटा किसी भी situation में 0 से छोटा तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि perfect square is always positive या 0 ठीक है इसका मतलब क्या है कि अगर ये तीनो perfect square का sum less than equal to 0 बोला गया था अगर ये तीनो perfect square का sum less than equal to 0 बोला गया था तो मुझे एक चीज़ चमझ में आती है कि यह less than 0 तो कभी हो ही नहीं सकता ज्यादा से ज्यादा यह equal to 0 हो सकता और यह equal to 0 की मत्चो कब होगा यह equal to 0 की तब होगा जब this is also 0, this is also 0 and this is also 0 जब 3 to 3.0 the perfect square मेरे 0 के बराबर हो जाएंगे सिर्फ पार सिर्फ तब यह 0 के बराबर आएगा तो यहाँसे देखो a-p minus d equal to 0 तो a-p की value आगए b के बराबर यहाँसे बच्चो bp की value आज़ेगी c के बराबर और यहां से बच्चों CP की वाइल आजेगी ठीक के बराबर एक बार जैसी मेरे पास यह चीज आगे तो यहां से मैं P is equal to बोल सकता हूं B by A, यहां से मैं P is equal to c by B, और यहां से मैं P is equal to बहुत ध्यां से देखो क्योंकि यह तीनों चीज अब P के बराबर है तो क्या हम यह बोल चकते हैं B by A is equal to c by B is equal to d by C ऐसा कब होता है ऐसा तर होते हैं जब तीन टम्स GP में होते हैं आप सोचके देखो अगर यह टांस A, B, C, D अगर यह सारे के सारे टम्स GP में होंगे तो common ratio का सेम होगा इस B by A will be equal to c by B will be equal to d by C जो यहां पर लिखा हुग है इसका मतलब कहा है that A, B, C, D, R, N, GP which is option C A, B, C, D, R, N, GP ठीके बड़ चोदो पर नेक्स सवाल है J मेंस 2016 का बढ़िया सवाल आया तो लिखागा let XYZ be positive real numbers such that x plus y plus z equal to 12 and x cube y raise to the power 4 and z raise to the power 5 is equal to 0.1 into 600 का cube तो हमसे पूछा जा रहे कि बताओ x cube plus y cube plus z cube कितना होगा अब बेटा सबसे पहले सबसे पहले मैंने आपको चीज क्या बताइए कि जब भी positive real number दिया हुआ हो और आपके पास इस तरीके की conditions दियो ही नो जैसे देखो यहां पर x cube y raise to the power 4 and raise to the power 5 और उसके बागल में जो number लिखा हो बहुत एक बड़ा सा number क्या बेटा यह चीज आप सोच सकते हो कि यहां पर am greater than equal to gm वाला concept लगना चीज प्रैक्टिकली सोच के देखो और यहां पर positive real number भी लिखा हुआ है यहां पर इनका sum भी दिया हुआ है यहां पर यह वाली चीज लिखे हुए तो मेरा ऐसा अब्रोच करने का जो पहला तरीका होगा पहला तरीका क्या होगा पहला तरीका होगा एक सब्सक्राइब करने सकते नहीं आपके पास यहां कोई मौकर है कि आप इस दो इक्वेशन दिया हो तो इसके लिए हमारा ध्यान किसमें जाना चाहिए अगर मान लो गेटा अगर मान लो मेरे पास यहां पर टर्म दिये हुए इक्स, वाई और जेड और इसका सम है 12, एक्स, वाई और जेड यह तीनों का सम मेरे पास दिया हुए 12 ठीक है अब करते है कैसे आपको यह बता रहा हो यहां पर मुझे X-Cube दिख रहा है, X-Cube का product हो रहा है, Y raised to the power 4 से, और उसका product हो रहा है Z raised to the power 5 से, मतलब बिटा सोच के देखो, अगर इस X को मैं break करके लिखू, X by 3, plus X by 3, plus X by 3, तो जब यह तीनों टर्म जापा से मड़ी प्लाइब होगे, उधर, GF वाले सीस में उसके बाद क्यों है Pakistan क्यों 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 कि इस तसी में यॣ को ब्रेग नियुक्त जब चारों क्यों क्योंकी य॔र फाइट जार उंडिक्लाः होंगे फाइब य४्याइँ प्रेड़ाट लिखेंगा वेट भाय वाइव प्लस एड़ भाय Fाइव क्ल से डाइब उब सब्रेंक संपिए ऐस ही यह पूरा कशण किटने को अगर मैं आपको बोलू कि मुझे यह बताओर यह टोटल नम्बर उस कितने झांज दिखेंगे हैं लिए एक दो तीन चारफ प्रेटर नगरवर्ण तो अगर मैं यह बोलू कि बेटा यह बाराल टम्स का संब इस बारा टम्स का संब डिवाइदेड वाइं वाइं ट्वेल्फ must be greater than or equal to यह 12 terms का product बहुत बढ़ान से देखना बैटा 12 terms का product तो जब यह multiply होंगे तो यह आ जाएगा x by 3 का whole cube यह multiply होंगे तो आ जाएगा y by 4 की power 4 और यह multiply होंगे तो आ जाएगा z by 5 की power 5 ठीक है product और raise to the power कितना raise to the power 1 by 2 ऐसा ही होता है am greater than equal to gm इस ते ही case होता है अब जैसी बैटा इसका हम solve करेंगे तो यह सब का sum मैंने क्या बोला था यह सब का sum तो यह सब का sum कितना था यह सब का sum को 12 था तो मतलब यह क्या लिखा होगा यह सब का sum जितना भी आएगा यह सब का बेटा जो sum जितना भी आएगा यह सब का sum कितना आएगा यह सब का sum आएगा 12 यह सब का sum आएगा 12 तो 12 divided by 12 will be equal to 1 यह पूरी चीज़ का sum will be equal to 12 तो 12 divided by 12 कितना आजाएगा 1 तो 1 is greater than equal to the product of x cube y raise to the power 4 z raise to the power 5 upon 3 cube into y sorry 3 cube into 4 raise to the power 4 into 5 raise to the power 5 चीक है और इस पूरे का power 1 by 12 इस पूरे का power 1 by 12 तो जब मैं दोनों तरफ जब मैं दोनों तरफ बेटा power 12 चा मुल्टिप्लाइगा तो यह वाली चीज़ हट जाएगी और यहाँ वाली चीज़ हट जाएगी मुल्टिप्लाइगा 5 raise to the power 5 मुस्ट बेटर देन और इक्वाल इस मुस्ट बेटर देन और इक्वाल तो x cube y raise to the power 4 and z raise to the power 5 यह इस से प्रणाओ अचीज़ है अब देखो बेटा आपके पास इसकी वाल्यू कितने जीवी x cube y raise to the power 4 and z raise to the power 5 की पेटा अपने पास वैल्यू जीवी है 0.1 into 600 का Q क्या दिया बाद 0.1 into 600 का Q सो उसके देखो इस गिवन as 0.1 into 600 का Q एगर पेटा अगर मैं इसको factorize करूंगा तुचे को कैसे लिखूंगा 0.1 को लिखूंगा 1 by 10 ठीक है और 600 600 को क्या लिख सकते हैं 2 से डिवाइड किया तो 300 फिर 2 से डिवाइड किया तो 150 फिर 2 से डिवाइड किया तो 75 उसके बाद 3 से डिवाइड किया तो 25 और फिर 5 कसको है और इस पूरे का Q यही इसका प्राइम फेटरिजेशन तो यहां से बताओ मेरे पास क्या गया बिटा ये 2 x 2 x 2 इसको तो क्या मैं directly अंदर 2 का cube लिख सकतो और यहां पर आप देखो यह लिखा 1 by 2 x 5 जो 10 है उसको लिख लिख लिए 2 x 5 अब 2 का cube का cube तो मतलब कितना जाएगा 2 की power 9 फिर 3 का cube और उसके बाद 5 का square और उसका cube तो 5 raise to the power 6 ये चीज अपने पास आगा ये वाला एक 2 इस 9 से जब बेटा कटेगा तो 8 आएगा और ये वाला एक 5 जब इस 6 से कटेगा तो 5 आएगा तो मतलब मेरे पास बचा कितना ये ये बेटा मेरे पास बचा 2 raise to the power 8 multiplied by 3 cube multiplied by 5 raise to the power 5 ये चीज बची देखो 3 cube यहां पर 3 cube लिखा हुए यहां 4 raise to the power 4 या 2 raise to the power 8 है दोनों का मतलब रहें किया क्योंकि मैं 4 को 2 आ 2 raise to the power 8 दो यह बी 2 heева फे 2 raise to the power 8 ह George and Sun M इस पूरी चीज़ ए चीज ए इकोल टू एक यह लिखा हुगा जो इंटु फोर्ट टो लिए प्राइज करके देखता है, यह से बिटाव क्या कंथी कर सकते हो, क्या मैं यहां से बोल सकता हूं, यह शॉटकट है, इसका एक्च्वल मेथड नहीं है, जो आपको बोल रहा हूं आपको एक मिटा बताऊंगा कि मैंने amgm क्यों लगा है लेकिन देखो अगर हम directly यहां से observe करें तो क्या हम यह बोल सकता हूं कि x की value 3 के बराबर होनी चाहिए y की value 4 के बराबर होनी चाहिए और z की value 5 के बराबर होनी चाहिए अगर हम directly यह बोलें तो देखो x plus y plus z क्या है satisfy कर रहे है x की value 3, y की value 4, z की value 5 तो 3 plus 4, 7 और 5, 12 satisfy कर रहे है इसका मतब answer x cube plus y cube plus z cube अगर पुछा रहे है तो 3 का cube विल बी 27 4 का cube विल बी 64 and 5 का cube विल बी 125 तो 27, 64 और 125 बेटा जब मैं इंको add करूँगा तो 120 और 60, 180 और 20 200, 211 और 5, 216 answer तो बेटा मुझे पता से चुक है D option answer बेटा मुझे पता से चुक है D option लेकिन इसमें तुम्हारा हो सकता है समाल ऐसा IAP sir आपको ये पूरी मेहनत AMGMP करने की जरूरत क्या थी आप अगर पहले step में इसको directly factorize करते हैं जैसे आपने यहां पर किया जैसे आपने यहां पर किया अगर आप इसको directly factorize करते हैं और अगर आप देखके बता देते हैं कि इसको लिखने का जो प्रॉपर तरीका होता ना तुमको बहता हो ठीक है अगर आपके पास बेटा AM और GM पराबर आ लिए इस पूरे की वैलिए इस पूरे की वैलिए उसके बराबर आ लिए तो यहां पर क्या रहा है इसका आपने लिए फोर आपने लिए लिए ना पड़ेगा याद करो जब अब नंबर लगाते थे देखो मानगों अगर दो नंबर लोगे थे ए और बी तो अगर बोलता था कि अगर यही बोलता था तो इसको सॉल्फ करने पें क्या आता था अगर एक्या मीन विए इक्सी कलों यही बोल तೇथे न लून होता था वही है लग यह बहिए यहां पर यह कि ए अगर यहां पर नहीं वाले तीन याण फॉर वाले चाहर टर्म से का अलो को x by 3 is equal to y by 4 is equal to z by 5 दो फिए-धन ही इसकी भाइल वेल्यो मैं पर सब्सक्राइब पर इसको का z और k is equal to 1 और अगर k की value 1 आती तो यहां से actually x की value 3, y की value 4 और z की value 5 ही यह k की value 1 आती थी इस वेज़े से मुझे बहुत आशानी से यह चीज दिंग दे अधर्वाइस बिटा हो सकता है थोड़ा सा इसमें problem आता तो आपको shortcut की बाता चल गया कि आप directly कैसे कर सकते थे वह अपने किस्मत की बात है बाइचांस अपने पास value वैसी set थी कि answer एक बार में आ लिया अधर्वाइस जो amgm का proper concept होता है उससे कैसे आना है मैंने आपको भी अच्छे से बता दिये बच्चों यह दो सवालों को भी आप लोग होग में रख लीजिए आसान सवाल है अगा की यह यह आप इन्हें भी homework में रखिए question number 19th और 20th में और अब हम जाई advance के सवाल प्रैक्टिस करेंगे तो यह मुझे देखके इतना तो पता चलता है कि यह एक GP है इस GP का पेटा जो पहला term the first term of this GP is 3 by 4 and the common ratio, the common ratio of this GP is minus 3 by 4 क्योंकि देखो इस 3 by 4 में जब मैंने minus 3 by 4 multiply किया तो यह आया फिर इसमें जब मैंने minus 3 by 4 multiply किया तो यह आया और इस परीके से मेरे पास series इसी किसे में बताओ terms कितने हैं तो यहां पर देखो 3 by 4 की power 1 है, 3 by 4 की power 2 है, 3 by 4 की power 3 है इस तरीके से 3 by 4 की power n तक है मतलब इसमें total बिटा जो number of terms है वो n total number of terms n अब अब आपने को बोला जारे, a n की यह पूरी value है, b n is equal to 1 minus a n तो मुझे वो natural number n नॉट बताना है such that b n is greater than a n for all n greater than n यह पूरा गपूरा बेटा खेल यहीं करें, जो last cut में खस आता है बच्चे को जहां पे दलती हो इसमें, अभी आप देखेंगे, maximum 99.9% बच्चे इधर दलती करेंगे, अब देखना कैसे, सबस्क्राइब देखो, b n की बेटा value दियो यह 1 minus a n और आपको बोला जारा है b n is greater than a n तो मतलब b n is greater than a n अपने को बोला जारा है और b n की value है 1 minus a n तो this should be greater than a n यहां यहां सी क्या बोल जकते हैं कि 1 is greater than 2 a n और a n और plus a n तो 1 is greater than 2 a n आगे, अब जैसी बेटा आपने पास, 1 is greater than 2 a n आया, तो आप देखो, 1 by 2 is greater than, 1 by 2 यहां तो इदा लेंगे, तो 1 by 2 is greater than, अब a n जो है, a n जो है बेटा आप n टर्म्स तक के सम, n तक के सम क्या होता है अपने पास, a in 2, a in 2, 1 minus r रेस्ची तो पाँ हो रहे है न, क्योंकि यहां पर common ratio जो है बेटा वो अंचर सोटा है तो आपने इस्टीश को लिख सर्ट है, तो a into 1 minus, 1 minus r बोलो किया है, अपने पास r है, minus 3 by 4, तो 1 minus r raise to the power n, a into 1 minus r raise to the power n upon, a into 1 minus r raise to the power n upon, 1 minus r, तो 1 minus, फिर r की जगा minus 3 by 4, फिर r की जगा minus 3 by 4, तो यहां से बोलो अपने पास एक इतना जाया है क्या है, जब आप इसको solve करो तो 1 प्लस 3 by 4 इसको क्या में डिरेक्ली इसको क्या विटा में डिरेक्ली 7 by 4 लिख सकता हूं कि थोड़ा सा अपना कैल्कुलेशन बचेगा और यह वाला 4 और यह वाला 4 cancel out भी हो जाएगा तो बोला मेरे पास क्या बच जाएगा मेरे पास बेटा को सेगा half is greater than यह 3 by 7 यह 3 by 7 जब 1 से मिल्टिप्लाई होगा तो 3 by 7 चीक है और फिर यह वाला जो हाफ है यह वाला जो हाफ है अगर पेटा यह 3 by 7 को में इस्टेट लें यह वाले पेटा अगर में 3 by 7 तो बताओ मेरे पास क्या जाएगा half minus 3 by 7 is greater than minus 3 by 7 times minus 3 by 4 raised to the power m जब हम इसे solve करेंगे तो बताओ लेंगे तो यहां पर 7 minus 6 7 minus 6 और यह पूरा का पूरा पूरा सॉल्व होने के बाद 1 by 14 आए यह वेटा पूरा का पूरा सॉल्व होने के बाद 1 by 14 थीक है कैसे देखो 1 by 2 था और minus 3 by 7 मैंने किया तो 7 minus 2 into 3 6 upon 2 into 7 मुत्वा 14 तो यह वान पूर्टी मैंने डारेक्टी मैंने डारेक्टी मैंने डारेक्टी स्पीड अपनी वेटा तभी बढ़ती है जब अपन कई सारा कैल्कुलेशन अपनी दिमाग में करने रहे जाते हैं हर चीज को लिखने की अपने को ज अब बहुत ध्यान से देखना जो मैं बता है अब यह थी लिख मिनस ठीलेशन पावरएं घजेओ ठील आप बहुते हैं हुआए जाम न की भी गडऱ्ियु पर क्या जाएगा माइनस 0.75 तो आपको यह चीज़ पता है कि भी यह 0.75 जो है माइनस 0.75 यह नमबर लाइन होगा तो यहाँ पर आएगा आपके पास पास-0.16 और यहां पर बिटा आपके पास आएगा-0.70 ऐसे यह आएगा पॉजिटिव में नमबर जितना बड़ा होता है नेगेटिव में नमबर उतना ही छोटा होता है तो आपके पास देखो-0.75 बड़ा बोल रहा है यहां पर यह-3 by 4 का पावर 2 क्या यह अब एक पॉजिटिव नमबर होगे मतलग कि एक चीज सही पॉजिटिव नमबर इस लेटर देन नेगेटिव नमबर कोई देखता रहें कई बच्चे तो यह पे जलती कर देंगे क्या देखते कि यह 2 आ गया मतलब ठीक एंट की वाल्यू लगा दो आपको सबसे बहुत नमबर बोला गया था सबसे चोटा नमबर तो एंट की वाल एंड बोला है आपको यहां पर फॉर ऑल एंड बोला है मतलब की टू से बढ़ा ऐसा कोई भी और नमबर नहीं मिलना चाहिए जिसमें कि यह वाला नमबर इससे चोटा निकले जाए जैसे यहां पर देखो अगर वैल्यों बोलूंगा तो देखो क्या इसको मैं असले लिक सकता हूं 0.270 हो जाएगा तो 64 x 4 something होगा 4 something होगा क्योंकि 256 आएगा तो यह 270 तो यह 0.4 के आसपास होगा बिताब माइनस है तो यह माइनस 0.4 कहीं यहां पर माइनस 0.4 approximately यहां पर तो मैंने क्या देखा कि जैसे जैसे मैं n का पावर बढ़ाते जा रहा हूं वैसे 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 यह नंबर देखो पहले माइनस 0.75 था फिर खिसक के धीरे से आ गया है और अब माइनस 0.4 पर तो क्या n is equal to 2 मेरा answer हो सकता था क्यों क्योंकि n equal to 2 से अब इसके बाद हम रखके देखते हैं n equal to 5 हम रखके देखते हैं n equal to 5 जैसी मैं यहां पर पावर 5 रखूंगा पावर जब मैं 5 रखोंगा तो बोलो क्या एक माइनस टाइंच आइम चौफ 3 की पावर 5 3 की पावर 5 गोलो बिटा कितना होता है त्रीकी पावर 5 इस 81 इंटू 3 तू 40 ती की पावर 5 इस 240 ठीके और उसके बाद 4 रस तो पावर 5 प्या मैं टू रस तो पावर 10 बोर सकता है आपको आना चीए करने हैं। अप्रॉक्शिमेट्टेशन है। एक प्रॉक्रीटर का यूज नहीं करने है। तो जैसे हैं आप डेसिमल लगा के तो यह हो जाए के 2430, यह हो जाए के 2430, बतलब यह 0.2 का आसपास आगा, यह 0.2 के असपरस आगा विथा माइनस हैं तो देखो जब आपने n की पावर 5 रहा तो यह इसके और करीब आ गया और यह आगया माइनस 0.2 के असपरस अभी भी पेटा यह चीज वैलिट नहीं है अभी पेटा यह चीज वैलिट नहीं है क्योंकि वहाँ यहाँ पे-2 नहीं है सही नहीं तो न इकोल टू 5 रिजेक्ट हो गया अगर एक वाड़ आप देखो एक वार इसके वाड़ नहीं तो इसके वाज़े से मुझे एक वालिट नहीं तो इसकी वाज़र से मुझे न स्टो फोर को भी हटाना पड़ा अब बेटा जब मैं एकोल जिस तरीके से आगे आते जागे तो यह अपने पास n इगोल्स to 7 में हो जाएगा माइनस अब देखो 3 की पावर 5 पर 240 जी तो 243 में पेटा जब में एक बार और 3 मुल्टिप्लाय करूंगा तो मेरे पास आएगा ये सब्सक्राइब करूंगा तो यह मेरे पास आज आएगा ने थोड़ा सब्सक्राइब करूंगा ने थोड़ा सब्सक्राइब कर दी आपने पास 2187 अब जैसी अपने पास यह आया अपन अपने पास 1024 वह तो प्रेटा आपने पास पूर पावर 5 अपने पूला जारा है पूर रेस पावर 7 इसका मतलब कि जब 1024 1024 में एक बार और 4 जब मैं सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो यहां से अपने पास 1024 मुझे 16 कौर मैं करना पड़ेगा तभी तो यहां इसको बिटा जब आपके पास बताओ कितना जाएगा जिलो पॉइंट जिलो पॉइंट पॉइंट जिलो जैसे आप इसको करोगे तो यह आगे तो 21,870 तो यह सबसे पहले तो वन आया है ठीक है पर तब यह इस रेंज में आ चुक है और इसके बाद आप बिटा जब यह द इसका मतलब क्या है कि यह अब किसकते किसकते जो आगे आगा था आप यह यहां पर पहुँद चुक है तो यह आपको इसे डिटेल में आपको आपको एसे डिटेल में आपको तो देखो अब इतना पूरा मैनत करने के बाद 99 परसेंट बच्चे गलत कर देते हैं आप बेटा ध्यान से पड़ो आपको बेटा इस ग्रेटर देन निकालना था फॉर ऑल एंग्रेटर देन नौट और आपको पूछा किसकी वेल्यू किया आपको पूछा बेटा एंग्रेट कि यह बच्चे के बड़ते हैं यह निकालके छोगे देखा एंग इकल तुब सेवन हो रहा है आपने बोढ़ दिया शर्वन इकोल टुख समी अंसर मैक्सिमम बच्चे बोलेंगे एडिकोल्टुख गुद्धी लगा लिये माइं लो स्पर इस पर नेकिन बेंड बेटा मैं थियарन से देखो तुमको पूला जा रहा है एंट से बड़ा होना जीए तो अगर यह एस इसका क्या इसका मतलब सबढ़ कोई भी न pagar लूम जबाएं नपर वुला ना तो अगर मैं कोई भी नाच रल नम시면 पाइव से बढ़ा लूँ तो वह वैलिड होगा जाएंगे इसलिए इसका आंसर इसका आंसर इसका आंसर इसका आंसर इस और मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपको बढ़िया से समझ में आया होगा आप थोड़ा सा इस सवाल की बेटा सब्सक्राइब को देखके इंप्रेश भी होगे ठीके बच्चों तो अगले सवाल के अपना सामने लिखा हुआ है इसके अपने यहां आपको किया आपको बेटा इसके मीनिममम गर्युपूचिश जाए अगर बेटा मुझसे इसकी मीनिमममगें पूचिश जारी है मुझे दिख आया है कि a is a positive number मुझे बेटा दिख वह है a is a positive number तो क्या आपको minimum value वाली concept में चीज समझ में आती है कि हमें am is greater than equal to gm लगाना पड़ेगा हमें am is greater than equal to gm लगाना पड़ेगा अब इसे लगाना कैसे है सबसे पहले वह द्यान दो अगर बेटा तुम directly इस पर लगा दोगे एक दो तीन चार पांट छे चे नंबर का सम आपको minimum गई पूछा जा रहा है तो upon 6 इस बिल बीड़ेटर जेन इक्वेल टू यह छे नंबर का प्रोड़क्ट रहेज तो पावर मनगा इस आप यह बोलो के फैसा बच्च ऐसा बोल सकते है और जब आप इनका प्रोड़क्त करोगे जाए तो यह माइनस फाइब और माइनस पोर एड़ जायगा तो माइनस सब्सक्राइब तो यहां पर एक 3 वाला नंबर यह बच जाए अब आप मुझे यह बताओ कि यहां पी एक 3 की पावर 1 by 6 तुम कैश्कुलेट कर नहीं सकते वह पूरी चीज 6 से मल्टिप्लाइब होगी इंटीज है टाइब सभाग है 2011 का मतलब इसमें तुमने कुछ ना कुछ गल्ती की तो इसको करने का तरीका ऐसा नहीं आपको किस तरीके से लिने आपको वह समझना है अगर मालों मैं लिखता हूँ a raise to the power minus 5 a raise to the power minus 4 फिलिए 3 a raise to the power minus 3 यह तो a raise to the power minus 3 a raise to the power minus 3 और a raise to the power minus 3 तीन बाल यह और उसके पाद फिर एक है 1 उसके बाद है a raise to the power 8 और उसके बाद है a raise to the power 10 यही है अब बोरो कितने नमबर है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो आठ नमबर्स का सम आज नंबर्स का सम डिवाइड़ बाई डिवाइड़ बाई एट मस्क भी ग्रेटर रेन और इक्वाल टू इन आज नंबर्स का प्रोड़क्ट रेस तो नपागा बन पाई अब देखे जब बेड़ा तुम इन सबको प्रोड़क्ट करोगे तो क्या है यह माइनस 5 में माइनस यहां पर सबके आगे बाई तो यहां पर आया आगे बन तो इस पूरे का बेटा यह पूरी चीज यह पूरी चीज इस लेरें यह अदध लेक्त अबर सबके है यह पूरी सब्सक्राहे पूरी को आगे ईस समाने जो लिए सब्सक्राइब फंतल क्या सबक्क्राहर स्क्क्राइब क्या कहते है लिए नो के है और यह इस से पढ़ा होके तो यह सवाल बहरा सा है और यह सवाल है arithmetic progression यह सवाल है arithmetic progression कर देखो आपके पास लिखा हुए लिखा हुए लेट A1 A2 A3 so up to A11 with real numbers satisfying A1 equal to 15 ठीक है A1 की अलिखा हुए लिखा 15 यह मुझे दियो यह और उसके बाद दिया हुए 27 minus 2 A2 is greater than 0 यह मुझे दिया हुए और उसके बाद ध्यान से देखो क्या लिखा है Ak is equal to twice of A k-1 minus A k-3 अगर बेटा मानलो तुम यहाँ पे k की value रखते हो 3 अगर बेटा मानलो तुम यहाँ पे k की value रखते हो 3 3 से एक 11 तक आप लख सकते हो जब आप बेटा 3 रखोगे तो देखो A3 is equal to 2 A2 minus A1 यही आया यहाँ मैं क्या बोल सकता हूं A3 plus A1 is equal to 2 A2 A3 plus A1 is equal to 2 A2 इसका क्या मतलब हो इसका यह मतलब हो इसका यह मतलब हो बेटा है कि A1 A2 A3 R in A P R in A P ठीक है अब देखो जब बेटा आपके A2 value 4 रखोगे 4 रखने पे बोलो क्या आएगा यहाँ पे जब मैंने 4 रखा तो A4 is equal to twice of A3 minus A2 मतलब A4 plus A2 is equal to twice of A3 जा मैं क्या बोल सकता हूं कि A2 A3 A4 R in A P मैं देखो A1 A2 A3 A P में है तो यहाँ पे common difference क्या है यहाँ पे common difference A2 minus A1 A3 minus A2 A2 A3 A4 भी A P में है यहाँ पे common difference क्या है A3 minus A2 है यहाँ पे common difference A3 minus A2 है इसका मतलब A1 A2 A3 A4 इसाब किस में है यह सारे के सारे बेटाए A P में यह सारे के सारे A1 minus A9 तो A9 plus A11 की value twice of A10 आज है की मतलब A9 A10 A11 साब A2 इसा करते हैं पेहला पहला term जो A1 है उसको मानलेते हैं small A उसको मानलेते हैं small A उसकी value उसने पास दिवी है 50 ठीके और इसके बाद देखो अपने को क्या बोला गिया बेटा A1 square A2 square A3 square ऐसा करते हुए A11 square तक के sum की value divided by 11 is equal to 90 यह बोलागे तो देखो A1 अपने पास क्या है A है A2 ओलो क्या होगा A2 A2 will be equal to A2 will be equal to A1 plus D यह आमें बोल सकता हु 15 plus D है ना common difference 15 plus common difference उसके बाद A3 will be equal to 15 plus 2D A4 will be equal to 15 plus 3D और इस तरीके से बेटा सारे के सारे अपने पास terms arranged होंगे तो देखो आपके पास बेटा जब इनके squares का sum इनके squares का sum देखो ध्यांसर A1 square A1 square आयगा 15 का square plus 15 का square plus A2 square आयगा 15 plus D come whole square फिर आयगा 15 plus 2D come whole square फिर आयगा 15 plus 3D come whole square देखो यह पहला term A1 फिर A2 फिर A3 फिर A4 ऐसा करके कहां तक ऐसा करके बेटा चलेगा A11 तक A11 तक और A11 में बलो क्या आयगा 15 plus 10D का whole square upon पूरे की upon में क्या लिखा हुआ 11 और इस पूरे की value बेटा मेरे पास दी हुए 90 इस पूरे की value मेरे पास दी हुए 90 तो जैसी इसको मैं solve करूंगा तो बता हो क्या आयगा मेरे पास यह बिटा आ जाएगा 15 का square तो हम यही ऐसे का ऐसे रहना देखते हैं फिर A plus B whole square क्या होता है A square plus 2 A B plus B square में आ जागा D square ठीक है उसके बाद यह हमने पहले वाले देखते हैं A square plus 2 A B plus B square यहां आ जाएगा 4D square ठीक है उसके बाद तीसरे वाले भी टाम का देज लेते हैं अपने expansion उससे हो सकते हमने कोई पैटन बता चल जाएगा कि क्या पैटन चल रहाए थार्ड वाले टाम का कि इसरे थार्णी प्लस तोगे सब्सक्राइब गार। है यहांपर यहां पर यहां पर आप दिखा इंगो इतनी वालिक है निए कर शारी के सारे में जब्की देख रहा करें हैं पहले मिए दूसरे में तीसरे में इसा चौखे में सबस्के हैं भी सबस्क्राइबार्य और बढुल सकोर में ऐह लिखा हुए स्क्राइब गर्भ了吧 इंद स्बस्टै ख?". तरा न लें ताangenलों से सजआ सब्सक्राइबрах 시般 कले रुखंगें, मुण लिकें रहे हैं ? मुग जबनेड मने हैं 20 का स्क्वर तक रहा है, रहे हैं 20 का स्क्वर गयंदंगता स्क्वर पिद्ध सब्सक्याmeeें , रटक्रास हएं , दी व मुजिट रहा है, ऌत्री निकिल रहा है यहाँ आचाहिए बसी इस तरी पार विफटेंट वी इस तीसरे वाले मेंदे खुआ टू बच रहा है चौते माले टार गॉँंए धॉण 10 तक हम चाहे लिएक व्हां टैनल नहीं सबस्केट होañ यह दिवाइड बाइड वाज इवाज ने सरे 2 विप्वार्वर में शुना गर مर्ट Christ क्या होगा 15 का स्क्वेर 15 का स्क्वेर इस 225 ठीक है उसके बाद यहां पर बेटा देखो 6 नीचे लिखा हुआ है तो अगर 2 से मैं काटूंगा तो 3 बचेगा यहां पर 5 बचेगा और 3 को इसार से काटूंगा तो 7 बचेगा तो 7 इंटू 5 35 D स्क्वेर आगे थाइटी फाइटी 15 इंटू 2 15 इंटू 2 35 25 is 150 तो प्लस 150 DR, प्लस 150 DR यह ठीक है और यह तो इस इक्वाल यह पास पाइनली इक्वेशन है जैसी मैं इसको डूब करूंगा डेखो क्या बेटा क्या मैं इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं कि यह वाल 90 को मैं से लिए हों यह जोड़ा रिख कर लिए द इसको पुरे में, क्या बेटा है इस पूरे में मुझे 5 का फैक्टर कॉमन देत रहे हैं, जरसी मैं 5 का फैक्टर कॉमन ले लूँगा, तो 70 स्क्वार प्लस 5 इंटु ये करेंगे तो 30D, प्लस 5 शाधर करेंगे तो 5 2s of 10 और उसके बाद 35 तो 27, इसे इक इपल तो इसे इक वाल जो जो अगर बेटा में पास यह चाहिए इसको करने के लिए बताओ दी की वैलियों अगर मैं यहां पर निकाल नो तो दी विल बी इक वेल टु माइनस भी प्लस माइनस रूट ओबर बी स्क्वेर बी स्क्वेर मैं आ जायागा मैं पास 900 जैसके आप कॉमन दिफरेंस निकालें के बोलो, कॉमन दिफरेंस कितना आ जायागा, जैसके आप इसको solve करोगे, इसको मैं लिएक सकता हूं, 30-2 x-a x-b वाली बीटा इडेंटिटी x-square-a-bx, तो 5-30 प्लस-a-b, तो प्लस अपने पास अजयरा 6, यह होती है इडेंटिटी x-square-a-b x-b, तो यहां से आप जैसी बीटा करोगे, तो 900 में से 150 गया, 756 आएगा इसका answer, आप चाहिए, तो नॉर्मली, प्लिप्लाय कर एगा रिख सकते हैं, तो इसका answer आएगा 756, अब आप लिए, यहां पर बेटा 756 है, और 900 में से मैंने करना है, मताब अब अंदर में पास बचे अगा, अंदर में पास बचे अगा 144, अं-दर में पास बचे तो यहां 18 by 14 है इसको भी बैटा आपन simplify करेंके 9 by 7 लिख सा इसको भी बैटा आपन simplify करेंके 9 by 7 लिख सा अब आप देखो आपके पास क्या लिखा हुआ हो था 27 minus 2 A2 was greater than 0 27 minus 2 A2 was greater than 0 तो मतलब 27 minus twice of A2 क्या है A2 is A1 plus D 15 तो 15 plus D this should have been greater than 0 तो यहां से हम बोल सकते हैं 27 minus 2 into 15 is minus 30 और minus 2D should be greater than 0 और यहां से हम बेटा बोल सकते हैं 2D is less than 2D is less than 27 minus 30 is minus 3 तो D is less than minus 3 by 2 common difference बेटा minus 3 by 2 से छोटा है common difference बेटा minus 3 by 2 से छोटा है देखो आपके पांस बेटा कौन कांसे नंबर है minus 9 by 7 है क्या minus 3 by 2 कितना होता है minus 1.5 minus 1.5 होता है तो minus 3 is less than minus 1.5 यह तो चल जाया है लेकिन यह वाला बेटा जो नंबर है minus 9 by 7 minus 9 by 7 is what minus 9 by 7 is approximately minus 1.1 जैसी आपके पास यहां पे 20 बजएगा तो 20 बजने है बेटा यह हो जायागा approximately 2 minus 1.2 के आसपस तो यह minus 1.5 से बढ़ा है यह minus 1.5 से बढ़ा है तो यह वाला बेटा आपने पास नंबर रिजेक्ट होगा ठीकिन एक साली मैनर करनी ही जलूगी तो आपने पास जैसी common difference के यलिए minus 3 आगे आप देखो आपको बेटा क्या पूचा गए देंधा स्राम यह यह जारा यह जारा इसका संबरो क्या होगा यह जारा टम्स का वेता सम्म विल भी अपने दूसरे में से लेख जरते हैं यह जारा जो टांस यह का विटा सम होगा N by 2 11 by 2 11 by 2 2 A A की value कितनी थी अबने पास 15 थी 2 A 11 minus 1 is 10 D D की value कितनी आई D की value आई यह आपने पास आया बेटाईज पूरे का सम और अपन में लिखा हुआ 11 इसकी value मुझे बतानी आप देखो गेटा 15 into 2 is 30 10 into minus 3 is also minus 30 30 or minus 30 क्या होगा 0 इसका मतला पेटा इस पूरे का आउसर कितना आएगा इस पूरे का आउसर आएगा 0 अपन बेडिया पेटा सवाल है काफी मेहतफ लगी है लेकिन आउसर इसका क्या आएगा 0 तो बच्चों अगला सवाल है J-Advance 2014 का सवाल बोला गया था एट ABCP positive integer सबसे पहले क्या बोले कि है वो positive integers such that B by A is also an integer B by A जो ratio है वो integer इस ABCR in GP अब आपके पास आगया क्या ABC है geometric progression तो मान लेते है पेटा पहला term तो A था B और C ये तीन तो B क्या होगा first time into common ratio मान लेते हैं कोई common ratio R होगा और C क्या होगा A into R square होगा इतना तो अपने को समझने आता है अब देखो आपको बोला क्या है कि सबसे पहले तो ये सारे के सारे क्या positive integers All these are positive integers positive integers इसको अपने को बिलकुल ध्यान रखने है ठीके B by A is also an integer B by A is also an integer तो B by A क्या है R B by A क्या है R तो R v क्या है पेटा R v एक integer R v एक क्या है integer और आप ये सोच के देखो पेटा कि R को भी positive integer ही तो होना पड़ेगा क्योंकि positive number में जब मैं positive number multiply करूं मैं तभी तो एक positive number आएगा तो R को भी क्या होना पड़ेगा इसको भी एक positive integer होना पड़ेगा इतना आपने को समाज में आता है इफ ABC है जीपी एंटर AM of arithmetic mean of ABC is B plus 2 अब देखो A plus B plus C by 3 यह होगा AM यह होगा arithmetic mean of ABC तीन numbers का and this is equal to बेटा मेंको बोला जारा है B plus 2 this is equal to बेटा मेंको बोला जारा है B plus 2 तो यहां से इसको में solve करूंगा तो A plus B plus C will be equal to 3B plus 6 यह 3 इधर चला गया तो यहां से आजाएगा A plus C will be equal to B अगर में वहां ले जाओं तो आजाएगा 2B plus 6 मेरे पास आजाएगा A plus C will be equal to 2B plus 6 अब क्या बोला गया कि इसकी value बताओ क्या बोला गया कि इसकी value बताओ अब देखो बेटाओ तो मुझे एक चीज simple सी समझाओ कि यहां पर अपने पास अगर मुझे इसको अगर मानलों का पहले सबसे पहले solve करूं तो देखो A की जगा पे तो A रहने देते हैं C की जगा क्या है आप देख सकते हो बेटाओ कि यह R-1 का whole square है सोचके जगा यह जो है R-1 का whole square है A into R-1 का whole square is equal to 6 A into R-1 का whole square is equal to 6 मैंने इसको 1-R क्यों नहीं बोला क्यों कि मुझे पता है नहीं R is a positive integer 1 से तो बड़ा होगा ना अगर 1 के बराबर होगा तो गड़बड हो गया नहीं अगर R की वेली 1 के बराबर हो तो तुमको पता है कि GP सारे के सारे सारे times क्या हो जाएंगे काम नहीं चले A into R square में A into R-1 का whole square यहां से बेटर इस इंप्लाइज फर्स्टर में पास कितना है 6 upon R-1 का whole square 6 upon R-1 का whole square ठीक है Common ratio अच्छो अपने को पता है कि एक positive integer common ratio अपने को पता है कि एक positive integer ठीक है अच्छा मुझे यह बताओ कि common ratio गया 0 तो नहीं बोल सकते है क्योंकि अगर मैं 0 बोलूंगा तो GP बचेगी तो अगर common ratio को अपन 0 भी बोल सकते है चलो common ratio को 1 भी आपन नहीं बोल सकते है क्योंकि 1 बोलेंगे तो A इक बचेगा अगर मैं 1 बोल दिया common ratio बो तो A मेरे पास आजाएगा 6 अपन 2-1 का whole square that will be 1 तो first time मेरे पास आगया 6 चीक अच्छा अगर मान लोगे common ratio को 3 बोलता तो क्या होता देख लेता अगर मैं common ratio को 3 बोलता तो यहां तो 3-1 3-1 is 2 2 का square is 4 6 by 4 A की value 6 by 4 cannot be possible A is a positive integer A is a positive integer तो A की value तो 0 4 हो नहीं सकता मतब क्यों ratio cannot be equal to 3 और इसके बार मैं कोई भी number लोगा वो हमेशा fraction आएगा इसका मतलब एक लौती बेटा R की possible value का है 2 और अगर एक लौती मेरे पास R की possible value 2 है तो मेरे पास पहला time और को मिल चुक है 6 पहला time और इसका है 6 बार अगला time क्या हो अगला time होगा पहला time है 6 A into R तो 6 into R की value है 2 तो यह आगा 12 फिर A into R square 6 into 2 का square 2 का square is 4 6 into 4 is 24 यह मेरे पास आगा तीनो terms A B और C A B C B positive integer तीनो positive integer है such that B by A is an integer B by is also an integer A B C R in G P 6, 12 and 24 R in G P A M of A B and C 6 12 or 24 24 or 12 36 or 6 42 42 by 3 is 14 14 की value आगे B plus 2 12 plus 2 के बराबर अभी अचारी कहानी बेट आपनी सही value of A square plus A minus 14 upon A plus 1 is तो देखो भाई A की value ही 6 तो यहान लिख लिए 6 का square is 36 plus 6 minus 14 upon 6 plus 1 जैसे इसको solve करेंगे 36 or 6 कितना होता है 36 or 6 और 42 42 42 में से 14 गया है 28 or 28 divided by 7 answer comes out to be 4 ठीके बच्चो तो आज के lecture का आखरी सवाल बीटा आज के lecture का आखरी सवाल है J advanced 2016 ठीके और यह अपने पास सवाल लिखा होगा अलाकि एक आख सवाल भी और बच्चा हुए J advanced का लेकिन उसको अपन आने वाले lectures में कर लेंगे ठीके आज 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 आपनने एक AP का सवाल किया जो J advanced का था उसी तरीके से जो भी अपने पास AP यह GP के सवाल बच्च रहोंगे अपन पूरा का पूरा प्रोग्रेशन कंप्लीट करने के पहले कर लें सवाल लिखा हुए अब सबसक्राइब आप आज एक दो यह बताओ आज एक्सक्राइब अगर मैं एक्सक्राइब जीरो से पड़ी रखता हूं कोई भी एक्सक्राइब बताओ एतली वाल्फा की वैल्यू मिनिमम अब आपको बेटा सबसे पहली चीज अपने दिमाग में रखनी है मैंने आपको क्या बोला है कि अगर inequality दिखती है पॉजीटिव नंबर की बात होती है तो बुद्धी मेरी टी जाने चाही आपकी बुद्धी जाने लक्त चुकी जाने लगता तो आपसे सवाल सब्सक्राइब बहुत आपको बच्चे चाहते हैं कि मैं दाले कि इसमें इन आफ सब्सक्राइब यहां पर लिखा हुए 4 alpha x square यहां पर लिखा हुआ 1 by x यह मेरा दो तंब लगे अब अगर मैं इसमें डारेक्टली amgm लगाओं तो मेरा काम चल जाएगा यही तो बात है यही तो बात है कि हमको amgm की प्रैक्टिस की जरूरा थे क्योंकि आजे से जादे बच्चों को यही सम इसमें लगाओ के डारेक्टली तो नहीं होरा सवाल चाहिए लेकिन अगर मैं 1 by x को ब्रेक कर दूं 1 by 2 x 1 by 2 x 1 by 2 x और 1 by 2 x ने मिटा अगर मैं 1 by x को ब्रेक कर दूं अब अगर मैं amgm तुमको बोलूं लगाओ तो लगे का कैसे देखो अगर मानलो यह तीन टर्म्स है तो यह तीनो टर्म्स का सम यह तीनो टर्म्स का सम divided by 3 शुद भी रॉ्ट थेर लें ओ ईकvammaीक है तीनो टर्म्स का सम नेन और अखिंच अगर मोई को यह तीनो ट्ञश्क का अगर्ट जीनो तर्म्स का प्रोड क्रडक्त raise to the power 1 by 3 ऐसा ही होना छी है अब आप देखो पेटा ये वाला 2, ये वाला 2, 4 और ये 4 कड़ गया x और x, x square और x square कड़ गया तो मेरे पास क्या आया 4 alpha x square plus 1 by 2 x और 1 by 2 x अब इसको आप बले डारेक्ली रहा छी 4 alpha x square plus 1 by x is greater than or equal to ये वाला 3 गुम के वहां आया तो यहां 3 और अंदर alpha बचे तो alpha raise to the power 1 by 3 अब आप देखो ये पूरा हमेशा किस से बढ़ा? ये पूरा हमेशा 3 alpha raise to the power 1 by 3 से बढ़ा है और ये पूरा आपको भी दिया किस से बढ़ा था? ये पूरा बटा आपको दिया अगर बटा आपको AMGM आता है विदिन आ मिनट विदिन आ मिनट आपको 3 और 4 माल्स जितने कभी सवाल लगा होगा आपको वो मिल जाएगा प्रोवाइडर आपको AMGM लगाना आना चाहिए इसलिए बच्चों मैं आपको बोल रहा हूं कि अगर आप चाहते हैं AMGM के अलग से प्रैक्टिस के लिए सवाल पोस्ट करूँ तो मैं वो कर दूँगा और उससे आपका AMGM काफी स्टॉंग हो जाएगा आपको आपको आज का लेक्चर पूरा बुरा बढ़िया से समझ में आया होगा वीडियो राइक करना पूरा इस सिटुएशन में कमें आपको मुझे सारे के सारे क्वेशन के आंसर बता नहीं है और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कोशिश कर भा हूं कि मैं सारे के सारे जितने मैं आप आपके लिए पोस्ट कर दूँ आप आंसर को अपने टैली कर ले आने वाले लेक्चर में हम एजीपी से स्टार्ट करेंगे इस वीडियो के लिंक को जरूर अपने फिरिंड से आप शेयर करें और जब तक हम एजीपी में नहीं मिलते तब तक के लिए थैंकियो वाचिए वाचिए वीडियो